Hello friends, welcome back to my channel family kitchen. मैं हूं रश्मि, स्वागत है आपका मेरी family kitchen में। तो आज मैं लेकर आई हूं ऐसे ज़बरदस्त टेस्ट वाले छोले की सब्जी की रेसिपी, जिसे आप एक बार बना लेंगे, बार बार बनाना चाहेंगे। सबसे आसान छोले की सब्जी की रेसिपी है, तो आप वीडियो को ज़रूर देखना। और इस छोले की सब्जी में आपको कोई घंटों नहीं लगने वाले हैं जब आप इस ट्रिक से बनाएंगे। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को लास्ट तक देखना और रेसिपी पसंद आए तो लाइक कर लेना। चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर ज़रूर से कर लेना। चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो इधर मैंने एक कटोरी छोले को रात भर भिगो दिया था। देखिए फूल चुके हैं ये, और मैंने इनको अच्छे से धुल लिया है। तो अब क्या करना है, इन छोलों को करना है बॉयल। और इसके साथ मैं क्या-क्या डालूंगी चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले लेना है एक कुकर, इसमें डाल देना है ये छोले, और मैं इसी के साथ मैं सब चीज़ डालूंगी जो मसाले के लिए तैयार करेंगे ना, मसाला तैयार करेंगे ना, तो सब चीज़ें इसी में ही मैं डालूंगी। तो दो प्याज डाल दिए हैं, तीन छोटे-छोटे मैंने टमाटर लिए हैं, और देखिए मैं इसमें चार से पाँच हरी मिर्च डाल दे रही हूँ, और मैंने लहसुन लिया है और एक अदरक का टुकड़ा डालूंगी इसी में। तो ये सब चीज़ें इसी के साथ बॉयल होंगी। और हरा धनिया ले लिया है, इसको डाल दिया। और एक पोटली मैंने बनाई है, इसमें सारे खड़े मसाले हैं। तो क्या-क्या मसाले हैं देख लेते हैं। एक चम्मच लिए है खड़ा धनिया, और यहाँ ली है काली मिर्च, जीरा, एक चक्र लिया है, दो लौंग, दालचीनी और एक हरी इलायची, दो तेज पत्ते। तो इतने मैंने पोटली में इसको देखिए इस तरीके से बांध लिए हैं। और इस तरीके से जब हम डालते हैं ना पोटली बनाकर, तो जो ये इसका फ्लेवर है ना सारे छोलों में आ जाता है, तो बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। तो इसमें अब मैं डालूंगी थोड़ी सी हल्दी, और मैंने नमक डाल दिया है टेस्ट के अनुसार, बाद में कम पड़ेगा तो और डाल दूंगी। और थोड़ी सी मैंने धनिया का मसाला डाला है, धनिया पाउडर डाल दिया है। अब क्या करना है, पानी डालना है, जिससे कि ये देखिए जो छोले हैं ना हल्के से डूब जाए। और मैं इसमें डाल दूंगी मीठा सोडा, जिससे ये छोले हैं ना जल्दी भी बॉयल होंगे और बढ़िया से बॉयल होते हैं। अब सभी को मिक्स कर देना है अच्छे से। अब क्या करना है, इनको बॉयल करना है। तो तीन से चार सीटी लगाएंगे मीडियम टू लो गैस पर, और उसके बाद ठंडा हो जाएगा तब मैं दिखाती हूँ। तो इधर देखिए सीटी लग चुकी है, जो छोले हैं ना बढ़िया से बॉयल हो चुके हैं, और जो मसाले के लिए सब चीज़ डाली थी वो भी अच्छे से बॉयल हो चुकी है। और ये सबसे पहले पोटली निकाल लेंगे, प्याज, इसमें जो प्याज है, टमाटर है और लहसुन इसी में रहने देंगे, थोड़ा बहुत निकाल लेंगे, और हरी मिर्च भी निकाल लेंगे। तो देखिए टमाटर का छिलका निकाल देंगे, और जो पोटली है उसके मसाले खोल लेंगे, और जो खड़े मसाले हैं ना जैसे तेज पत्ता वगैरह और दालचीनी वगैरह उनको निकाल लेंगे, और सभी को पीस लेना है। तो देखिए मैं दिखाती हूँ, छोले इस तरीके से बॉयल होने चाहिए। तो जो छोले का टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आता है, तो अच्छे से मैसी मैसी होने चाहिए। तो इनको मैं निकाल ले रही हूँ, तो मैंने बाउल में निकाल लिए हैं। इधर देखिए जो देखिए मसाला की पोटली थी ना खड़े मसाले की, उनको भी खोल लिया है। तेज पत्ते को मैं हटा दूँगी और सभी को पीस लेना है इस तरीके से। अब मैंने देखिए इधर कढ़ाई में सरसों का तेल गरम कर लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी जीरा और डालूँगी मैं इसमें हींग। इन सबको थोड़ा सा भुनने देंगे और अब मैं थोड़ी सी हल्दी डाल दूँगी क्योंकि थोड़ी हल्दी पहले से पड़ी है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, थोड़ी सी डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च कलर के लिए और बस सबको मिक्स कर लेंगे। इसी तेल में मसालों को भून लेना है क्योंकि मसाले मैंने थोड़े थोड़े डाल दिए थे, छोले जब बॉयल किए थे बस इतने ही डाल देंगे क्योंकि ग्रेवी जैसे थोड़ी सी बनेगी ना तो थोड़ा कम पड़ेगा तो सारे मसाले डाल दिए। इधर देखिए सभी जो मसाले थे ना उनको पीस लिया है तो इसका हरा कलर हो गया है क्योंकि जो धनिया थी ना मैंने इसी के साथ पीसी थी। तो देखिए कितना बढ़िया से मसाला बन गया है। इसको बढ़िया से मिक्स करेंगे और इसको भून लेंगे दो से तीन मिनट, क्योंकि पहले से ही ये बॉयल होते हैं तो इनको ज़्यादा भुनने में टाइम नहीं लगता है। तो देखिए इधर जो मसाले हैं ना भुन चुके हैं। तो अब क्या करना है, जो छोले रखे हैं ना बॉयल करके बस उनको डाल देना है। बहुत ही आसान है इस तरीके से छोले की सब्जी बनाना और बहुत ही टेस्टी बनती है, ज़बरदस्त टेस्ट वाली ये सब्जी बनकर तैयार होती है। आप होटल में जाते हैं ना छोले की सब्जी खाते हैं वो फेल हो जाएगी जब इस तरीके से आप इस सब्जी को बनाएंगे। बढ़िया से कर देना है मिक्स। मिक्स करने के बाद आपको देखना है किस तरीके से आपको ग्रेवी रखनी है। तो मैं चावल के साथ इसको सर्व करूंगी तो ग्रेवी है ना थोड़ी सी सही से रखूंगी क्योंकि ये जो छोले हैं ना बनने के बाद भी थोड़े थिक होते हैं तो ग्रेवी के हिसाब से मैंने पानी डाल दिया है। अब बढ़िया से मिक्स कर दिया है। अब क्या करूँगी मैं इसको ढक कर पकाऊंगी पाँच से छः मिनट लो गैस पर, मीडियम टू लो गैस पर। और देखिए अब जो छोले हैं बहुत ही जल्दी पककर तैयार हो जाएंगे। चलिए मिलते हैं। तो यहाँ देखिए जो छोले हैं बढ़िया से बनकर तैयार है। तो इसको थोड़ा सा चला दे रही हूँ। तो देखिए कितनी बढ़िया ये सब्जी बनकर तैयार है। थोड़ा सा आप कलची से हल्का सा मैश भी कर सकते हैं, नहीं तो जब छोले अच्छे से बॉयल होते हैं ना बहुत ही बढ़िया एकदम ग्रेवी बनती है, बहुत ही बढ़िया सब्जी बनकर तैयार होती है। इधर मैंने कसूरी मेथी ली है, थोड़ा क्रश करके इसको डाल दिया है। और अगर आपके पास हरा धनिया है तो वो भी डाल सकते हैं क्योंकि हरा धनिया पहले से ही डाल दिया है। तो बस ये देखिए फाइनल ये छोले की स्पेशल एकदम बहुत ही बढ़िया टेस्ट वाली सब्जी बनकर तैयार है। इसको सर्व कर लेंगे। तो देखिए बढ़िया से बन गई है ना, तो आप भी ज़रूर बनाना इस ट्रिक से। तो देखिए बहुत ही टेस्टी डिलीशियस बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट वाली ये छोले की सब्जी बनकर है तैयार। आप इस सब्जी को।
पूड़ी, पराठा या भटूरे या चावल किसी के साथ सर्व करें, खा के मज़ा ही आ जाएंगे। एक बार इस तरीके से आप सब्जी को ज़रूर बनाना। एक बार जब आप इस सब्जी को बना लेंगे ना तो इस तरीके से आप ज़रूर बनाएंगे। और इस सब्जी में आपको कोई ज़्यादा टाइम लगने वाला नहीं है। जैसे हम नॉर्मल सब्जी बनाते हैं ना तो बहुत टाइम लगता है। इस तरीके से जब आप छोले की सब्जी बनाएंगे ना, बहुत ही जल्दी बनेगी, मिनटों में बनकर तैयार होती, कोई घंटों नहीं लगते हैं। तो देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया बनी है, एकदम परफेक्ट ग्रेवी बनी है। और ये जो छोले हैं एकदम मैसी मैसी होते हैं ना, तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो देर किस बात की, आप भी अपने किचन में ज़रूर बनाएं इस तरीके से ये छोले की सब्जी। अगर पसंद आई हो मेरे तरीके से ये छोले की सब्जी तो एक लाइक ज़रूर कर लेना, बड़ी ही टेस्टी बनती है इस तरीके से और सबसे आसान है, कोई झंझट नहीं है, कोई घंटों लगने वाले नहीं है, सिर्फ कुछ ही मिनटों में ये सब्जी बनकर तैयार हो जाती है। और मेहमान आ जाएं और एकदम से अलग तरीके से, अलग ट्रिक से ये सब्जी जब आप बनाएंगे ना तो आपकी तारीफ़ ही तारीफ़ करेंगे। तो ज़रूर आप भी बनाएं इस तरीके से छोले की सब्जी। अगर पसंद आई हो तो लाइक करके ही जाना फ्रेंड्स, और कमेंट में बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लेना फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।